Hey guys, welcome to Success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों बात करने वाले हैं आज की न्यू और बिल्कुल फ्रेश रिक्रूटमेंट के बारे में, जो कि वैकेंसी रिलीज़ की गई है HAL की तरफ से। जी हाँ दोस्तों, Hindustan aeronautics limited की तरफ से फिर से एक बार नई वैकेंसी रिलीज हो चुकी है, जो कि ऑल इंडिया के फ्रेशर कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। That is great opportunity, बहुत अच्छी खासी रिक्रूटमेंट है। एयरक्राफ्ट टेक्नीशियन की वैकेंसीज है, जहां पर Diploma Technician की वैकेंसीज है और ITI Technician की सरकारी नौकरी की बेहतरीन वैकेंसीज एक बार फिर से निकल चुकी है। देखिए गाइस, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस अभी मूड में है, ऑर्डिनेंस फैक्ट्री की लगातार वैकेंसीज आ रही है। इसी तरह HAL Hindustan aeronautics limited की अलग-अलग डिवीजन से लगातार वैकेंसीज देखने को मिल रही है। सबसे पहले मैं आप सभी कैंडिडेट को ये बता दूं कि ये वैकेंसी जो है वो स्पॉन्सर्ड कैंडिडेट के लिए नहीं है। काफ़ी सारी वैकेंसी निकलती है, जो स्पॉन्सर्ड कैंडिडेट होते हैं वही अप्लाई कर सकते हैं। ये वैकेंसी ऑल इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है, किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हो आप, कहीं से भी बिलोंग करते हो। मैं फॉर्म अप्लाई करके भी बताऊंगा, तो वीडियोस को ध्यानपूर्वक देखना आप सारे कैंडिडेट। तो चलिए डिटेल नोटिफिकेशन वाइज स्टार्ट करते हैं, वीडियोस को आगे बढ़ते हैं। इससे पहले रिक्वेस्टेड होगी, चैनल पे अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हैं so please do subscribe and hit the bell icon, ताकि इसी तरह लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड अपडेट आपको हमेशा मिलते रहे। आप अपना ट्रेड, अपना ब्रांच जरूर कमेंट करके बताना, मैं बता दूंगा आपको कि आप एलिजिबल हैं अप्लाई करने के लिए कि आप नहीं एलिजिबल हो। ओके सो गाइज, ये है आपका Official Notification। इससे पहले जो रिक्रूटमेंट निकाली गई थी वो लखनऊ डिवीज़न से निकाली गई थी। ये न्यू रिक्रूटमेंट है Hindustan aeronautics limited. ये वैकेंसी निकाली गई है बेंगलोर डिवीज़न से। ओके, आप इसकी डेट देख सकते हैं, 9 जुलाई 2024 को नोटिफिकेशन रिलीज़ की गई है, यानी एक नई भर्ती है। ये मत समझना कि पहले वाली वैकेंसी से, क्योंकि अभी लगातार वैकेंसी निकल रही है Hindustan aeronautics limited से भी और ऑर्डिनेंस फैक्ट्री से भी। मौका मत छोड़ना, ऑल इंडिया के कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकता है। Engagement of personnel on tenure basis non executive cadre, ये नॉन एग्जीक्यूटिव कैडर जहाँ पर आ जाता है ये टेक्नीशियन की वैकेंसीज ही निकालती है, ITI Technician और Diploma Technician। सबसे पहले देख लो जितने भी स्टूडेंट एलिजिबल है, इस वैकेंसीज एक प्रकार की टेन्योर है। आपको पता है रक्षा मंत्रालय अभी टेन्योर यानी कि एक प्रकार की कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे जॉब निकाल रही है। 4 साल का पीरियड होने वाला है जॉब्स का, लेकिन घबराइए नहीं, कोई भी कैंडिडेट यहाँ से नहीं निकलने वाला है। अभी तक ना ही ऑर्डिनेंस फैक्ट्री निकाली है, ना ही आ, आपका जी आर एस ई निकाली है, गोवा शिपयार्ड हो गया या फिर HAL। तो जब भी आप जॉब करने जाओ ये डिपार्टमेंट इसी तरह से एक्सटेंड आपका करते जाता है टेन्योर। पहले 4 साल का जॉब सबके पास होगी, उसके बाद डिपार्टमेंट पे जैसा प्रेशर होगा, जिस प्रकार के डिपार्टमेंट को एक्सटेंड कर दी जाएगी आपकी कॉन्ट्रैक्ट पीरियड, या फिर डिपार्टमेंट का अगर मूड चेंज हुआ तो ये परमानेंट भी कर सकती है, और अप्रॉक्सीमेटली उसी पे डिपेंड करता है। तो ज़रूर इंटरेस्टेड इसमें दिखाएं अगर आप इंटरेस्टेड हैं और एलिजिबल हैं तो। सबसे पहले देखते हैं यहाँ पर Diploma Technician की वैकेंसीज है और ITI वालों के लिए टेक्नीशियन की वैकेंसीज है। ओके, ए टू जेड हम प्रोसेस डिस्कस करने वाले हैं। पोस्ट कोड है, जब आप फॉर्म भरोगे तो ये पोस्ट कोड ध्यान रखना। मैं फॉर्म अप्लाई करके भी बताऊंगा, तो अगर फॉर्म की वीडियो चाहिए पूरी डिटेल पूर्वक तो कमेंट में बताना और इस वीडियो के लास्ट तक आपको मिल जाएगी। पहली वैकेंसी है डिप्लोमा टेक्नीशियन मैकेनिकल वालों के लिए। इसमें टोटल पोस्ट है नौ पोस्ट पर। डिप्लोमा मैकेनिकल इंजीनियरिंग से अप्लाई कर सकते हैं। पोस्टिंग डिवीजन यहाँ पर आपको बताया गया है। फिर आपको इलेक्ट्रिकल की वैकेंसी है। इलेक्ट्रिकल की ज़्यादा पोस्ट नहीं है। इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग असिस्टेंट सिविल वालों के लिए एक पोस्ट है, तो डिप्लोमा सिविल इंजीनियर्स के लिए वैकेंसीज। टेक्नीशियन में फिटर की वैकेंसीज अब आ चुकी है ITI वालों के लिए। सबसे ज़्यादा वैकेंसी यहाँ पर ITI स्टूडेंट के लिए ही निकाली गई है, तो जितने भी ITI वाले गुड न्यूज़ है, मौका मत छोड़ना। फिटर की वैकेंसीज है टोटल सात पोस्ट पर। अलग अलग बेस पे आप देख सकते हैं यहाँ पर ITI कर रखी हो आपने विद एनआईसी। एक चीज़ का ध्यान रहे, क्योंकि मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस में यही चीज़ है, फ्रेशर तो अप्लाई आप कर सकते हो, बट आपके पास एनआईसी होना ज़रूरी है। ITI pass out plus NIC, national apprenticeship certificate fitter trade से आपने कर रखी हो तो बेशक आप अप्लाई कर सकते हैं इस वैकेंसीज के लिए। बहुत अच्छी खासी जॉब है, जितने भी एनआईसी वाले मौका मत छोड़ना। नेक्स्ट रिक्रूटमेंट है इलेक्ट्रिशियंस के लिए, तो इसमें भी इलेक्ट्रिशियंस की टोटल पाँच पोस्ट है। ITI with NIC, ITI electrician trade के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट वैकेंसी है मशीनिस्ट की, तो मशीनिस्ट वालों के लिए ज़्यादा पोस्ट पर वैकेंसीज नहीं है। ITI मशीनिस्ट ट्रेड के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। टर्नर की वैकेंसीज है, ITI टर्नर के ट्रेड। टेक्नीशियन में इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक की वैकेंसीज है, तो ITI इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक वाले अप्लाई कर सकते हैं। तो मोस्टली यहाँ पर पांच ट्रेड जो है वो ITI स्टूडेंट के लिए निकाली गई है और तीन ब्रांच से डिप्लोमा स्टूडेंट के लिए निकाली गई है। सोलह पोस्ट, ग्यारह पोस्ट इस तरह करके वैकेंसीज है। आप जितने भी कैंडिडेट एलिजिबल हैं इसके अकॉर्डिंग अपनी पोस्ट कोड के अकॉर्डिंग ध्यान रखना, वैसे के वैसे आप अप्लाई कर सकते हैं। जो मैंने क्वालिफिकेशंस बताई है उसी क्वालिफिकेशंस के अकॉर्डिंग आप फॉर्म भरोगे। आपका डिग्री कंप्लीट होना चाहिए। आप ऐसा नहीं हो कि एनएससी जो अप्रेंटिसशिप है अपेयरिंग वाले अप्लाई कर सकते हैं, तो ऐसा कुछ नहीं है। एज लिमिट 18 साल से लेकर 28 साल के कैंडिडेट एलिजिबल होंगे। 31 मई 2024 को आपकी एज काउंट की जाएगी। एज में रिलैक्सेशन में मिलेगी एस टी वालों को पाँच साल की और ओबीसी के कैंडिडेट को यहाँ पर तीन साल की एक्स्ट्रा छूट मिलेगी। इंगेजमेंट ऑफ टेन्योर में बता चुका हूँ, मैक्सिमम चार साल का होगा। जितने भी स्टूडेंट आप ज्वाइन कर सकते हैं, बेहतरीन सैलरी मिलती है, सैलरी कम नहीं मिलती है। सैलरी अगर आप देखा जाए तो यहाँ पर देख लो, जो चार साल में जॉब्स मिलेगी, सेल फाइव पे लेवल सिक्स का, फाइव और पे लेवल स्केल सिक्स का, तो आपको पर मंथ जो आपको सैलरी चौवालीस हज़ार पाँच सौ चौवन रुपये और इनके लिए जो पे स्केल्स की होगी छियालीस हज़ार पाँच सौ ग्यारह रुपये। बेहतरीन सैलरी मिल रही है, T A H R A सब कुछ प्रोवाइड किया जा रहा है, तो मौका मत छोड़ना इस वैकेंसीज़ का। आप सारे स्टूडेंट के लिए ए टू जेड जितनी गवर्नमेंट जॉब्स में आपको सुविधा मिलती है सारी चीज़ें देखो, पक्स भी मिल रहा है ट्वेंटी फाइव परसेंट हो गया, medical allowance H R A twenty seven percent हो गया, D A forty three point seven percent आपको पता है कि डी ए बढ़ चुका है, पहले पैंतीस परसेंट था, बेसिक पे बाईस हज़ार है, लेकिन सब कुछ एडजस्ट करके आपको चौवालीस हज़ार पाँच सौ चौवन रुपये एक ITI की सैलरी होगी, डिप्लोमा वालों के लिए छियालीस हज़ार पाँच सौ ग्यारह रुपये। सिलेक्शन प्रोसीजर, रिटन टेस्ट होगा, ध्यान रखना जितने भी स्टूडेंट हैं आपकी रिटन टेस्ट होगी। रिटन टेस्ट के बाद आपका यहाँ पर ट्रेड टेस्ट भी किया जा सकता है, डिपार्टमेंट पे डिपेंड करता है, बट रिटन टेस्ट आपका कंपलसरी है, उसी के बेसिस पे आपका यहाँ पर आपका सिलेक्शंस होगा। ITI student and diploma student अपने अपने लेवल का एग्जाम्स होगा। आईटीआई का लेवल अलग होगा और डिप्लोमा वालों का लेवल उसके लिए अलग होगा। इसकी सिलेबस अगर आप चाहते हैं तो कमेंट करके बताइएगा, मैं आपको टोटली बता दूंगा इसका syllabus and exam pattern. Form देखिए, फॉर्म इसकी शुरू हो चुकी है 18 जुलाई 2024 तक लास्ट डेट है। जितने भी स्टूडेंट हैं, क्योंकि दिन कम है, आप ज़रूर अप्लाई करें। लास्ट डेट 18 जुलाई तक है। मैं चलिए आपको फॉर्म पर डायरेक्टली फॉर्म में ले चलता हूँ कि ऑल इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। तो गाइज़ ये ऑफिशियल वेबसाइट है और इसी के ज़रिए फॉर्म अप्लाई करोगे। नोटिफिकेशन में बता दिया था, नोटिफिकेशन चेक कर सकते हैं। नॉन एग्जीक्यूटिव कैडर की वैकेंसी थी, 9 जुलाई से फॉर्म ओपनिंग है, 18 जुलाई 2024 तक लास्ट डेट है। ये सारे कैंडिडेट फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। अब यहाँ पर मैं आपको लाइव में बता रहा हूँ ताकि आपको पता चल जाए कि भैया हाँ फॉर्म भर सकते हैं कोई, ये स्पॉन्सर्ड वैकेंसी नहीं है। देखो ये सारी वैकेंसी फॉर्म ओपन मार्केट में ओपन हो रही है। आप यहाँ पे बेसिक इन्फॉर्मेशन जैसे कि अपना first name, middle name, last name, then अपनी पोस्ट अप्लाइड, किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो, जिसमें आपको सारी चीज़ें मिल जाएगी। टेक्नीशियन, इलेक्ट्रिशियंस, फिटर, आप जिसमें भी एलिजिबल है, डिप्लोमा वालों के लिए है टेक्नीशियन, फिटर, इलेक्ट्रिकल चूज करोगे, अपनी कैटेगरी चूज करोगे, आपकी कैटेगरीज क्या है और किस बेसिस पे सब कास्ट वगैरह, आपको जो सब कास्ट होता है, जैसे कि मैं दिलीप कुमार हूँ तो मेरा प्रजापति है, तो प्रजापति मेरा सब कास्ट है, उसी प्रकार से आपको ऑल टोटल फिलअप करनी है एंड फाइनल आपको यहाँ पर सबमिट करनी है गाइस। ओके, तो बेहतरीन रिक्रूटमेंट है, मौका मत छोड़ना, रजिस्ट्रेशन करो। सबसे पहले रजिस्ट्रेशन होगा आपका, रजिस्ट्रेशन होने के बाद अप्लाई ऑनलाइन करके एप्लीकेंट लॉगिन आप करोगे, यानी कि अपनी, अ, जो रजिस्ट्रेशन नंबर हो जाएगा, अपनी जो सिक्योरिटी कोड एंटर करके, डीओबी एंटर करके लॉगिन करोगे, फिर जाके फॉर्म आप अप्लाई करोगे। तो मौका मत छोड़ना। डिटेल वीडियो अगर चाहिए फॉर्म की तो कमेंट करके बताना, एडुलक्स चैनल पे मैं वीडियोज़ आपको दे दूंगा। ओके गाइस, तो होपफुली वीडियो यूजफुल लगी हो, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।